दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग GK gs के टॉप 20 ऐसे क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं जो कि गवर्नमेंट एग्जाम के जितने भी एग्जाम्स होते हैं वहां पर ये सभी क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और आपको बताना कि आप 20 क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही से कर पा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कवर कराए गए ये सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के क्वेश्चन है जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया मेरे दोस्त
कि विश्व में मक्का की पेटी किस देश में पाई जाती है? दोस्तों आपको बताना है कि विश्व में ये जो मक्का की पेटी है ये कौन सा देश में पाई जाती है। तो सही उत्तर जो है दोस्तों हो जाएगा यूएसए, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी से आंसर आंसर हो जाएगा, यानी अमेरिका में जो दोस्तों विश्व में मक्का की पेटी पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि लाल रंग की दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? दोस्तों लाल रंग का ग्रह कौन सा दिखाई देता है, ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन सा ग्रह है जो कि लाल रंग का दिखाई देता है। तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि मंगल ग्रह जो है वो लाल रंग का दिखाई देता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा, मंगल ग्रह। यहाँ पर क्या पाया जाता है दोस्तों, तो आयरन ऑक्साइड की मात्रा सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है, आयरन ऑक्साइड की मात्रा सबसे अधिक पाया जाता है जिसके कारण यह लाल रंग का दिखाई देता है। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि पृथ्वी जो है वो किस रंग का दिखाई देता है, तो दोस्तों नीला ग्रह जो है वो पृथ्वी को कहा जाता है, ठीक है, नीला ग्रह जो है वो पृथ्वी को कहा जाता है, ठीक है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो बुध ग्रह जो दोस्तों ये सबसे छोटा ग्रह है, ठीक है, बुध ग्रह सबसे छोटा ग्रह है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो बृहस्पति जो है ये सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। और टोटल ग्रहों की संख्या कितनी है, तो टोटल 8 ग्रह हैं, ठीक है। कौन कौन से, तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये टोटल 8 ग्रह हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न नगरों में से कौन एक भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है, यानी आपको बताना है दोस्तों इनमें से कौन सा नगर है जो कि भूमध्य रेखा के सबसे निकट है, ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछे गए। तो सही आंसर दोस्तों हो जाएगा सिंगापुर, जो कि भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है। ऑप्शन ये सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन बहुत सारे ऐसे एग्जाम में जहाँ पे बार बार पूछे गए, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आप 20 क्वेश्चन में से दोस्तों कितने क्वेश्चन के आंसर जो है वो सही सही कर पा रहे हैं, इसका जवाब आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, क्योंकि मैं हर एक स्टूडेंट का कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर सबसे गर्म महाद्वीप कौन सा है? दोस्तों पृथ्वी पर सबसे गर्म महाद्वीप कौन सा है, तो महाद्वीप की बात करें तो टोटल 7 महाद्वीप है, ठीक है। सबसे गर्म महाद्वीप की बात करें तो अफ्रीका महाद्वीप जो है दोस्तों यह पृथ्वी पर सबसे गर्म महाद्वीप है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। एशिया महाद्वीप की बात करें तो यह सबसे बड़ा महाद्वीप है, क्षेत्रफल के अनुसार एशिया महाद्वीप जो है यह सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है।
यदि क्वेश्चन में पूछा जाए पूछा जाए कि सबसे ठंडा महाद्वीप कौन सा महाद्वीप है तो अंटार्कटिका, ठीक है, अंटार्कटिका महाद्वीप जो है दोस्तों ये सबसे ठंडा महाद्वीप है। यहाँ पे ये जो न्यूनतम तापमान देखा गया देखा गया दोस्तों माइनस नाइन्टी एट डिग्री सेल्सियस जो है वो न्यूनतम तापमान अंटार्कटिका महाद्वीप पे देखा गया है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है। तो विश्व की सबसे ऊंचा जलप्रपात की बात करें तो एंजिल जलप्रपात जो कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए दोस्तों कि भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है तो कुंचिकल, ठीक है, कुंचिकल जो है दोस्तों, कुंचिकल जलप्रपात जो है वो सबसे बड़ा जलप्रपात भारत का है, ठीक है। एंजिल जलप्रपात की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों, तो आपको याद रखना है कि एंजिल जलप्रपात जो है ये वेनेजुएला में है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस गुप्तकालीन शासन को कविराज कहा जाता है? दोस्तों कौन सा गुप्तकालीन शासन है जिन्हें कविराज के नाम से जाना जाता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा समुद्रगुप्त को जो है वो कविराज के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? दोस्तों दूध से जो ये जो क्रीम निकाला जाता है इनमें से कौन सा फोर्स लगता है, कौन सा बल लगता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो राइट आंसर जो है दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अभी अब केंद्रीय बल लगता है, ठीक है, अब केंद्रीय बल। यदि पूछा जाए कि दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है तो लैक्टिक अम्ल जो है ये दूध में पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? दोस्तों एक स्वस्थ जो मनुष्य होते हैं उनका रक्तचाप कितना होता है? तो सही उत्तर दोस्तों 120 से लेकर के 80 मिलीलीटर तक होता है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? दोस्तों आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कौन है जो कि अंतिम मौर्य सम्राट थे, तो बृहदत्त जो है दोस्तों ये अंतिम मौर्य सम्राट थे, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? दोस्तों जो महात्मा बुद्ध है इन्होंने अपना पहला उपदेश जो है ये कहाँ पर दिए थे? तो सही उत्तर जो है दोस्तों हो जाएगा सारनाथ, ठीक है। सारनाथ में दोस्तों महात्मा बुद्ध में महात्मा बुद्ध ने जो है वो पहला उपदेश दिए थे। यदि बात करें दोस्तों कि महात्मा बुद्ध का जो जन्म है वो कब हुआ था, तो आप सभी को पता होगा कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व दोस्तों महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। डेट की बात करें तो 18 मई, ठीक है, 18 मई पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। कहाँ पर इनका जन्म हुआ था? तो नेपाल के एक ना, न, नेपाल में लुम्बिनी नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। यदि बात करें इन्हें ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी, तो बोध गया में दोस्तों, जो कि बिहार में स्थित है, आप सभी को पता होगा कि बोध गया में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो 528 ईसा पूर्व, ठीक है, 528 ईसा पूर्व दोस्तों महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यदि बात करें इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी, तो कुशीनगर, ठीक है, कुशीनगर में इनका मृत्यु हो गया था। 80 वर्ष की उम्र में दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है, मोक्ष की प्राप्ति हो गई थी।
अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किसने कहा था? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वही बहुत बार एग्जामों में रिपीट हुए हैं ये सभी क्वेश्चन कि महात्मा गांधी को जो है वो राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दोस्तों महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया? दोस्तों जो भारतीय संविधान में संघवाद लिया गया है ये कौन सा देश से लिया गया है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो सही उत्तर दोस्तों हो जाएगा कनाडा से लिया गया संघवाद, ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? दोस्तों विद्युत उत्पन्न करने के लिए इनमें से कौन सा धातु का उपयोग होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम का उपयोग होता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा यूरेनियम। दोस्तों परमाणु बम जितने भी होते हैं उनको बनाने में भी यूरेनियम का उपयोग होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? यानी आपको बताना है इनमें से कौन सा रोग है जो कि बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। तो 14 का जो सही आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन बी तपेदिक, ठीक है, तपेदिक जो है जो कि बैक्टीरिया से होने वाला एक रोग है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? दोस्तों इनमें से किसके द्वारा जो है वो दूध जो है वो खट्टा हो, हो जाता है? तो बैक्टीरिया के कारण जो दोस्तों दूध जो है वो खट्टा हो जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा? दोस्तों विश्व में सबसे अधिक वर्षा जो है वो कहाँ पर होता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो विश्व में सबसे अधिक वर्षा की बात करें दोस्तों तो मासिनराम में जो है वो विश्व में सबसे अधिक वर्षा होता है। मासिनराम कहाँ पर है? तो मेघालय में, ठीक है, मेघालय में। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व में सबसे कम वर्षा कहाँ पे होता है, ठीक है, विश्व में सबसे कम वर्षा कहाँ पे होता है, तो आटाकामा का रेगिस्तान है दोस्तों, वहीं पे सबसे कम वर्षा होता है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ पे होता है, तो लेह जो कि लद्दाख में है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते हैं? दोस्तों ये जो रेगिस्तान होते हैं वहाँ पर बादल जो है अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते हैं? तो सही उत्तर जो है दोस्तों हो जाएगा कम आर्द्रता के कारण जो है वहाँ पे बादल जो है वो अवक्षेप होकर नहीं बरसते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अर्थशास्त्र किनकी रचना थी? दोस्तों जो अर्थशास्त्र है तो किनकी रचना थी? तो सही आंसर जो है दोस्तों हो जाएगा चाणक्य, ठीक है, चाणक्य की रचना थी। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अर्थशास्त्र का जो जनक है वो किसे कहा जाता है, तो अर्थशास्त्र का जो जनक है दोस्तों वो कहा जाता है एडम स्मिथ, ठीक है, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है।
अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन मुद्रा के कार्य नहीं है? दोस्तों इनमें से कौन सा जो है जो कि मुद्रा का कार्य नहीं, माध्यम, मापन, भुगतान या फिर लेखन एवं संपादन। तो सही आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेखन एवं संपादन जो है जो कि मुद्रा का कार्य नहीं है। अगला प्रश्न है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि जो लोधी वंश है इनके अंतिम संस्थापक कौन थे? तो इब्राहिम लोधी जो है वो लोधी वंश के अंतिम, अंतिम संस्थापक थे, ठीक है। इब्राहिम दोस्तों दिल्ली सल्तनत में सल्तनत के जो थे दोस्तों बाबर, इन्होंने दोस्तों लोधी वंश का अंतिम अंत कर दिया था इब्राहिम लोधी को मारकर और मुगल वंश की स्थापना किया था, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोगों ने टॉप 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन को कर लिए। दोस्तों ये आपका सीरीज सेट 1 था, ठीक है। सेट 2 आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, तो आप लोग जाकर जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे उन्हीं सभी क्वेश्चन को बताया गया है जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन को टाइपिंग करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है। फिर मिलेंगे हम लोग किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।